नमस्ते प्रिय छात्र ई लर्निंग क्लासेस में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा तीन में हिंदी विषय में नया पाठ शुरू करने जा रहे हैं। पाठ ग्यारह, कैसा शोर। बच्चों, शोर मतलब बहुत ज़्यादा आवाज़ करना। यहाँ पर कौन शोर मचा रहा है? यहाँ पर तो सरजू काका के खेत की सारी सब्जियाँ जो हैं वो आपस में बातें कर रही है और शोर मचा रहे हैं। तो आइए देखते हैं क्या है इस पाठ में। कैसा शोर। दोपहर का समय था। सरजू काका एक पेड़ की छाया में लेटे थे। बच्चों, यहाँ पर पेड़ का चित्र दिया गया है। हमें चित्र देखकर नाम पढ़ना है, नाम बोलना है। दोपहर का समय था। सरजू काका एक पेड़ की छाया में लेटे थे। थोड़ी देर में उनकी आंख लग गई। तभी खूब शोर मचने लगा। वे उठ बैठे और ध्यान से सुनने लगे, खेत में यह कैसा शोर है। सरजू काका क्या कर रहे थे? पेड़ की छाया में लेटे थे, है ना? और थोड़ी देर में उनकी आंख लग गई। तभी शोर मचने लगा। तो सरजू काका ने उठकर ध्यान से सुनने लगे। आलू और शकरकंद ऊंचा ऊंचा बोल रहे थे, हम हैं सब सब्जियों के सरताज। सरताज मतलब राजा। आलू और शकरकंद ने क्या कहा कि हम ही सब सब्जियों के सरताज है। आलू बोला, मेरे बिना तो बच्चे खाना ही नहीं खाते। सब्जी, चाट, चिप्स, टिक्किया, क्या चटपटी मज़ेदार चीज़ें बनती है, सब चटखारे लेकर खाते हैं। आलू ने क्या कहा कि मेरे बिना तो बच्चे खाना ही नहीं खाते। सब्जी, चाट, चिप्स, टिक्किया, क्या चटपटी मज़ेदार चीज़ें बनती है और सब कैसे खाते हैं? चटखारे लेकर खाते हैं, मतलब मज़े से अच्छे से खाते हैं। शकरकंद बोला, मैं हूँ मीठा आलू, आलू राजा का मित्र। शकरकंद ने क्या कहा कि मैं मीठा आलू हूँ, आलू राजा का मित्र हूँ।
तभी गाजर, मूली, सलगम और बीट ये भी अपने बारे में कुछ ना कुछ कहना चाहते थे, पर मटर में से उछलकर कुछ मटर के दाने बाहर आ गए। वाह, हमें भूल गए, अभी कल ही तो खाई थी मटर की कचौड़ी। मटर के दानों ने क्या कहा कि अभी कल ही तो मटर की कचौड़ी खाई थी। लौकी कुछ देर तक इनकी बातें सुनती रही। लौकी कुछ देर तक इनकी बातें सुनती रही, फिर जोर से बोली, मेरी सब्जी का कोई जवाब नहीं, बच्चा भी खुश, बूढ़ा भी खुश, बीमार को भी खिलाओ, रायता बनाओ, कोफ्ते बनाओ। लौकी ने क्या कहा कि मेरी सब्जी का तो कोई जवाब नहीं, बच्चा भी खुश, बूढ़ा भी खुश, बीमार को भी खिला सकते हो, रायता बना सकते हो, कोफ्ते बना सकते हो। उधर लाल गाजर कह रही थी, मीठी मीठी खीर और हलवा तो मेरा ही बनता है। उधर लाल गाजर क्या कह रही थी कि मीठी मीठी खीर और हलवा तो मेरा ही बनता है। तभी भिंडी, फूल गोभी और पत्ता गोभी भागे आए, पीछे पीछे टमाटर और खीरा थे। तभी कौन आए? भिंडी, फूल गोभी और पत्ता गोभी भागे भागे आए और पीछे पीछे कौन आया? टमाटर और खीरा। पालक और मेथी भी कुछ कह रही थी। पालक और मेथी भी कुछ कह रही थी। भिंडी बोली, मेरा स्वाद भूल गए? फूल गोभी के फूल ने कहा, देखो मैं कितना सुंदर हूँ, मेरा स्वाद तो सबसे अनोखा है। सभी सब्जियाँ आपस में अपने बारे में बता रही है ना। अभी सरजू काका पेड़ की छांव के नीचे सोते सोते ये सब सुन रहे थे ना, तो सरजू काका ने क्या कहा? चुप चुप। सरजू काका कानों पर हाथ रखकर बोले, क्यों आसमान सिर पर उठा रहे हो, अभी तुम्हें अलग करता हूँ। सरजू काका ने क्या कहा कि क्यों आसमान सर पर उठा रहे हो, अभी मैं तुम सबको ठीक करता हूँ। आसमान सर पर उठाना, इसका मतलब होता है बहुत शोर मचाना। क्यों इतना शोर मचा रहे हो, मैं अभी सबको अलग करता हूँ।
सरजू काका ने ज़मीन खोदी, आलू, शकरकंद, मूली और गाजर और सलगम को मिट्टी के नीचे दबा दिया। सरजू सरजू काका ने क्या किया? ज़मीन खोदकर आलू, शकरकंद, मूली, गाजर, सलगम को मिट्टी के नीचे दबा दिया। बोले, यहीं रहो चुपचाप। गोभी, बंद गोभी, पालक और मेथी को ज़मीन के ऊपर कर दिया। बोले, तुम सब यहीं रहोगे। मटर, खीरा, घिया लटका दिए अलग अलग बेलों पर। मटर, खीरा, घिया कहाँ होते हैं? बेलों पर होते हैं ना। गोभी, बंद गोभी, पालक, मेथी ये सब कहाँ पर होते हैं? ज़मीन के ऊपर होते हैं। और ज़मीन के नीचे कौन होते हैं? आलू, शकरकंद, मूली, गाजर, सलगम। तो सबको अपनी अपनी जगह पर सरजू काका ने रख दिए। लाल टमाटर, हरी भिंडी और गोल मटोल बैंगन को पौधों की डालों से लटकाया। अब टमाटर, भिंडी और बैंगन को कहाँ लटकाया? पौधों की डालों से लटकाया। फिर सरजू काका जाकर पेड़ की ठंडी छाया में लेट गए। उनके खर्राटों की आवाज़ पूरी खेत में गूंज रही थी। अब सब सब्जियाँ शोर मचा रही थी तो सबको अपनी अपनी जगह पे रख कर फिर सरजू काका ने क्या किया? पेड़ की छाया में, ठंडी छाया में लेट गए। अब अच्छे से सो गए और उनके खर्राटों की आवाज़ पूरे खेत में गूंज रही थी। तो बच्चों, कैसी लगी आपको यह सब्जियों की कहानी? बहुत ही मज़ा आया ना? आइए देखते हैं हम इस पाठ का अभ्यास। अभ्यास, शब्द अर्थ, चटखारे मतलब स्वाद के साथ, खुश मतलब प्रसन्न, जवाब मतलब उत्तर, अनोखा मतलब निराला। मुहावरे, बच्चों यहाँ पर मुहावरे दिए गए हैं और उनके अर्थ दिए गए हैं। आसमान सिर पर उठाना मतलब बहुत शोर मचाना। आँख लगना मतलब नींद आ जाना। पाठबोध, बच्चों यहाँ पर कुछ मौखिक प्रश्न दिए गए हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आपको स्वयं पाठ में से ढूँढने हैं, पर लिखने नहीं हैं। लिखित, सरजू काका कौन थे?
उत्तर में लिखेंगे, सरजू काका किसान थे। ख, सरजू काका के खेत में कौन शोर मचा रहा था? उत्तर, सरजू काका के खेत में सब सब्जियां शोर मचा रही थी। ग, आलू से क्या क्या बनाते हैं? उत्तर, आलू से सब्जी, चिप्स, टिक्किया, पराठे, पकौड़ी, कचौड़ी, समोसा आदि चीजें बनती हैं। घ, सरजू काका कहाँ जाकर लेट गए? उत्तर, सरजू काका पेड़ की ठंडी छाया में जाकर लेट गए। आगे है प्रश्न दो, कौन बोला? बच्चों, यहाँ पर सब्जियों के चित्र दिए गए हैं एवं यहाँ पर वाक्य लिखे गए हैं। आपको क्या बताना है कि यह वाक्य कौन बोला? बीमार को भी खिलाओ, कौन बोला? घिया। अभी कल ही तो खाई थी मेरी कचौड़ी। मटर। मैं सब्जियों का राजा हूँ। आलू। मेरा स्वाद भी अनोखा है। फूल गोभी। प्रश्न तीन, कौन मिलेगा कहाँ? कौन सी सब्जी कहाँ पर मिलेगी आपको लिखना है। जमीन के नीचे शकरकंद, आलू। बेलों पर लटके घिया, मटर। पौधों की डाल पर बैंगन, टमाटर।
बच्चों, लौकी को घिया भी कहते हैं।
तो बच्चों, आशा है कि आपको पाठ ग्यारह Keasa Shour अच्छे से समझ में आ गया होगा एवं अभ्यास में शब्द अर्थ, मुहावरे एवं प्रश्नोत्तर अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम भाषा ज्ञान देखेंगे। Thank you.